Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT polity class 8 से चैप्टर नंबर 1। देखिए यहाँ पर आज हम भारतीय संविधान के बारे में जानेंगे, जानेंगे हमारे भारतीय संविधान का स्वरूप किस प्रकार का है, हमारे भारतीय संविधान में किन किन बातों को निहित किया गया, तो वो सब बातें हम इस अध्याय के तहत देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर और क्या क्या नोट डाउन करना है। देखिए सबसे पहली बात यहाँ पर एक पहला ही पहली लाइन आपकी जो है कि किसी देश को संविधान की ज़रूरत क्यों पड़ती है। सबसे पहली लाइन आपको ये दी हुई है। देखिए संविधान का मतलब होता क्या है। संविधान का अगर हम मतलब देखें तो यहाँ पर हम सीधा साफ साफ ये कह सकते हैं कि भाई नियमों और कानूनों की एक किताब, कि भाई जिसमें नियम कायदे कानून कि भाई देश कैसे चलेगा, देश में किन किन शक्तियों का यहाँ, यहाँ पे कौन कौन सी शक्तियाँ यहाँ सत्ता में होंगी, किन किन शक्तियों के द्वारा उन सत्ता में मौजूद शक्तियों को भी संतुलित किया जाएगा, तो वो सारे जो नियम कानून कायदे होते हैं वो संविधान में निहित होते हैं, किसी देश के संविधान में निहित होते हैं। ठीक है, अब देखिए संविधान का स्वरूप अलग अलग हो सकता है। हो सकता है हमारे यहाँ जैसे हमने अपने यहाँ संविधान का जो स्वरूप रखा है वहाँ लोकतंत्र का रखा है, यानी कि हमारे यहाँ जो लोकतंत्र है वो सबसे बड़ा है, यानी कि लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार सत्ता में जाएगी और वो संविधान के नियमों के अनुरूप देश का शासन चलाएगी। हमारे यहाँ ये स्वरूप रखा गया है। और हो सकता है किसी और देश में कोई और स्वरूप रखा गया हो, तो ऐसे करके संविधान का स्वरूप अलग अलग हो सकता है। तो संविधान के बारे में अगर हम एक लाइन में यही जानना चाहें तो है क्या ये, तो ये क्या है, एक नियम और कानून जो इसमें रखे हुए हैं तो उनकी किताब के बारे में ये बताया गया है। जैसे अगर हम किसी एक स्कूल की बात कर लें, जैसे एक स्कूल होता है, स्कूल के अपने रूल्स रेगुलेशन होते हैं। मान लीजिए स्कूल में रूल्स रेगुलेशन आपके ये हैं कि जैसे प्रतिदिन आपको कॉलेज आना, प्रतिदिन आपको स्कूल आना है, स्कूल में पंद्रह मिनट पहले आना है, यानी कि आपका जो सुबह की मॉर्निंग में जो आपका स्कूल आने का समय है उसमें पंद्रह मिनट पहले, यानी कि आपका जो प्रेयर टाइम है प्रेयर टाइम से पंद्रह मिनट पहले स्कूल में आना है, आपको प्रॉपर यूनिफॉर्म में आना है, जो भी होमवर्क मिल रहा है होमवर्क पूरा करना है, स्कूल में किसी प्रकार की टीचरों के साथ अभद्रता नहीं करनी है। तो ऐसे करके नियम जो बना दिए जाते हैं वो किसमें बनाए गए हैं, वो स्कूल के, यानी कि स्कूल की चारदीवारी के अंदर के नियम हैं। तो वैसे ही देश के अंदर क्या चलना है, देश के अंदर कैसे लोगों के क्रियाकलाप होंगे, कैसे लोग इंटरेक्ट करेंगे, कैसे लोगों को रोजगार मिलेगा, कैसे लोगों के अंदर समानता की भावना आएगी, तो उन सब बातों को यहाँ पर संविधान में रखा गया है। ठीक है, बात कर लेते हैं देखिए संविधान, संविधान निर्माण की जो कुछ बातें हैं वो सबसे पहले कब उठाई गई थी, इनके बारे में बताया गया है। देखिए सबसे पहले हमारे देश में आप सभी को पता है कि हम लोगों ने एक लंबी लड़ाई लड़ी है अंग्रेजों से, यानी हमारा जो मूवमेंट रहा है, यानी कि स्वतंत्रता संग्राम जो हमारा रहा है, लगभग 200 सालों का स्वतंत्रता संग्राम का संघर्ष रहा है। उस संघर्ष के बाद हमें आज़ादी मिल पाई। और आप सभी को पता होगा कि 200 सालों का जो हमारा संघर्ष रहा था उससे पहले भी हमारे यहाँ जो था, यानी कि एक तरह से लोकतंत्र नहीं था, राजतंत्र का बोलबाला था, यानी छोटी छोटी रियासतें, बड़ी बड़ी रियासतें बटी हुई थी और वहाँ पर राजा शासन करते थे। उसके बाद अंग्रेज आ गए तो अंग्रेजों ने धीरे धीरे करके उन रियासतों का, उन राजाओं को एकीकरण करना स्टार्ट किया और पूरा समूचा भारत अपने कब्जे में ले लिया। ठीक है, और हमने जब अंग्रेजों से आज़ादी पाई तो हमारे सामने सबसे बड़ा यही प्रश्न था कि हम अपने देश का स्वरूप किस प्रकार का रखेंगे। तो हमने यहाँ पर वही स्वरूप रखा भाई लोकतंत्र वाला, यानी यहाँ पर लोगों का बोलबाला होगा, किसी एक सत्तारूढ़ पार्टी का यहाँ पे बोलबाला नहीं होगा, यानी लोग जिसे चाहेंगे उसे सत्ता में पहुँचाएंगे और बाद में हटा भी देंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले संविधान का, यानी यहाँ पे, यहाँ पे कहा गया है कि 1934 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा के गठन की मांग को पहली बार अपनी अधिकृत नीति में शामिल किया। यानी 1934 में सबसे पहली बार यहाँ पे संविधान सभा का निर्माण करने, यानी संविधान राष्ट्रीय यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस ने सबसे पहले संविधान सभा के गठन की नीति जो थी इसको अपनी अधिकृत नीति जो थी इनका, यानी कि जो इनका प्रॉपर कह सकते हैं एजेंडा जो होता है उसमें शामिल किया। ठीक है, अब देखिए दूसरे विश्व युद्ध जब हो, हो गया, दूसरा विश्व युद्ध जब हो चुका उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 आपको पता होगा चला होगा, उसके बाद यहाँ पर संविधान निर्माण की बात बहुत तेजी से चलने लगी, यानी देश आज़ाद करने की बात बहुत तेजी से चलने लगी कि भाई अब तो देश हमारे, हमारे, हमारे हाथ में आज़ादी दे देनी चाहिए। तो यहाँ पर वही बात है, इसमें लिखा गया है कि यह मांग दूसरे विश्व युद्ध के दौरान और तेज हो गई और अंततः दिसंबर 1946 में संविधान सभा का गठन किया गया। यानी 1946 में क्या है, संविधान सभा का गठन किया गया। देखिए एक बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पर हम क्लास एट्थ के लेवल पर पढ़ रहे हैं। मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ पर अभी मैं आपको वो डेट, डेट वगैरह पूरा नहीं लिखवाऊंगा, क्योंकि डेट वगैरह लिखवाने का इसलिए मतलब नहीं है कि आगामी कक्षाएं जो हैं आपकी इलेवन ट्वेल्थ, वहाँ पर आपको सब प्रॉपर वे में पढ़ना पड़ेगा कि दिसंबर में कितने दिसंबर से पहले अध्यक्ष कौन बनाए गए, पहले यानी टेम्परेरी बेस पर अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, स्थायी कौन थे, वो सब आगे हम देख लेंगे। अभी यहाँ पर अगर मैं लिखवा दूंगा तो आने वाली आगे की जो कक्षाएं हैं वहां पर लिखने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। ठीक है, तो हम जो NCERT है, NCERT के वे में ही चल रहे हैं। तो यहाँ पर, यहाँ पर आपने नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर वही कहा गया है कि दिसंबर 1946 से लेकर दिसंबर, नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक संविधान सभा ने स्वतंत्र भारत के लिए नए संविधान का प्रारूप तैयार किया। ठीक है, और लगभग 150 सालों की जो अंग्रेजी हुकूमत थी, इसके बाद भारत ने अपने इस हुकूमत को तोड़ते हुए, इस हुकूमत को नकारते हुए अपने भारत का भविष्य स्वयं लिखा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर वही बात कही गई, संविधान सभा ने सदस्यों ने स्वतंत्रता संघर्ष से उपजे महान आदर्शों, आदर्शों को ध्यान में रखते हुए इस काम को गंभीरता से अंजाम दिया, यानी संविधान निर्माण के काम को गंभीरता से अंजाम दिया। यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर लोगों, लोगों यानी लोग कैसे हैं, भारत की, भारत की जनता कैसी है, प्रजा कैसी है, यहाँ के लोगों को क्या चाहिए, तो उस चीज़ को यहाँ पर इन्होंने केंद्रीय लक्ष्य के रूप में रखा। ठीक है, तो ऐसे करके हमारा संविधान निर्माण हुआ। अब देखिए यहाँ पर आपने पहला पॉइंट पहले के ये एक दो तीन, तीन सब पॉइंट लिख लिए हैं। अब देखिए यहाँ पर वही कही गई है, इन संविधान से क्या क्या उम्मीद की जाती है। अब देखिए यहाँ पर कहा गया है कि आज दुनिया के ज़्यादातर देशों के पास खुद का संविधान है और सभी लोकतांत्रिक देशों के बारे में उम्मीद की जा सकती है कि उनके पास खुद का संविधान जरूर होगा। बिल्कुल सही बात है। ठीक है, अब देखिए वही बात मैंने बताई आपको, ऐसा नहीं है कि जिन देशों के पास अपना संविधान नहीं है तो वो देश शासन नहीं कर रहे हैं। मैंने बताया संविधान से अभिप्राय यहाँ सीधा सीधा ये होता है नियमों कानूनों का संग्रह। ठीक है, नियम क्या होंगे, कानून क्या होंगे, कैसे देश के अंदर गतिविधियां संचालित होंगी, लोग कैसे रहेंगे, तो वही होता है। यानी कोई मान लीजिए लोकतांत्रिक देश नहीं है तो वहाँ भी नियम कानून होंगे, कुछ ना कुछ तो होगा ही होगा। ठीक है, यानी कि हमारे देश के संविधान का स्वरूप कैसा है, हमारे देश के संविधान का स्वरूप लोकतांत्रिक है। तो यहाँ पर कहा गया है संविधान कई आदर्शों की पूर्ति भी करता है। जैसे कई आदर्श कौन कौन से हैं, हम यहाँ में इसमें कहा गया है कि यह दस्तावेज उन आदर्शों को सूत्रबद्ध करता है जिनके आधार पर नागरिक अपने देश को अपनी इच्छा और सपनों के अनुसार रच सकते हैं।
आदर्श का मतलब ये है कि वो लक्ष्य या सिद्धांत जो स्पष्ट रूप में है। हमारे यहाँ के लक्ष्य और सिद्धांत हमने स्पष्ट रूप में कौन से रखे कि हमें लोकतांत्रिक देश बनाना है, यानी हमें लोगों की भावनाओं का ध्यान रखना है और लोगों को सबसे ऊपर रखना है हमें, ठीक है। यानी लोग ही भारत का भविष्य भविष्य तय करेंगे। कोई यहाँ पर सत्तारूढ़ पार्टी, कोई क्रूर शासक यहाँ का भविष्य तय नहीं करेगा, जैसे अंग्रेज करते थे कि भाई अपनी मनमानी चला रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, ऐसा हमारे देश में बिल्कुल नहीं होगा। लोग यहाँ पर लोगों की भूमिका महती होगी या यानी अहम होगी, ठीक है। अब आगे बताते हैं। अब देखिए हमारे देश में सबसे बड़ी जब संविधान निर्माण चल रहा था तो कई सारी चीज़ें निकल के आई कि भाई हमारे समाज का मूलभूत स्वरूप क्या हो, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारा देश विविधता संपन्न देश है। हमारे देश में बहुत सारी जातियाँ, बहुत सारे लोग, मजहब के लोग, ठीक है, और विभिन्न प्रांत यानी विभिन्न भाषाई स्तर पर लोग जो है बटे हुए हैं। तो उन आधार, उन सबको देखते हुए सबसे बड़ी बात जरूरी थी, वो हमारे यहाँ ये जरूरी थी कि सभी लोग एक ऐसी नियमों को माने जो सब पर एक जैसे लागू हों, ठीक है। यानी मान लीजिए हमने किसी एक व्यक्ति को ध्यान में रखते हुए नियम बना दिए तो ये भी हो जाएगा भाई हमारे भारत में बहुत सारी जनता जो रह रही है वो छूट जाए। तो हमें ऐसे नियम और ऐसे कानून यहाँ पर संविधान में सम्मिलित करने हैं जो कि हमारी पूरी जो जनता है यानी विविधतापूर्ण जनता है सभी पर एक समान रूप से लागू हों। तो इस कर, ऐसे करके हमने अपने संविधान का स्वरूप आप देख पा रहे होंगे कि भाई भेदभाव नहीं होना चाहिए, ये सारी चीज़ें फिर उसमें इंक्लूड की, ठीक है। तो यहाँ पर वही बात है, उनके बीच कोई बातें समान नहीं होती, लेकिन जरूरी नहीं कि वे सारे मुद्दों पर एक दूसरे से सहमत हों। यानी तमाम हमारे यहाँ समुदाय वगैरह रह रहे हैं तो उनके बारे में बताया गया है कि सब एक दूसरे सम्मिलित नहीं होते। तो यहाँ पे कहा गया संविधान नियमों का ऐसा समूह होता है जिसको एक देश के सभी लोग अपने देश को चलाने की पद्धति के रूप में अपना सकते हैं। यह हकीकत बात है, ठीक है। संविधान का मतलब ही यही है कि संविधान का मतलब ये है कि भाई ये ऐसा समूह है यहाँ पर जिसको देश जो है, देश के सभी लोग अपने देश को चलाने की पद्धति के लिए अपना सकते हैं, ठीक है। यानी हमारा आदर्श क्या है, हमारा आदर्श क्या है, लोकतंत्र है। लोकतंत्र में समानता का भाव, जो उसकी प्रस्तावना है, प्रस्तावना आपने देखा होगा, वो हमारा आदर्श है। प्रस्तावना में जो जो बातें निहित की गई हैं वो हमारे आदर्श वाक्य के रूप में है, ठीक है। वही हम यानी प्रस्तावना ही संविधान का स्वरूप पूरा डिस्क्राइब कर देती है। तो वो चीज़ यहाँ पर आप नोट कर लेना, सेकेंड पॉइंट। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक बात बताई गई है, एक परिस्थिति बताई गई है, ये बताया गया है नेपाल के बारे में, हमारे पड़ोसी देश नेपाल के बारे में। देखिए नेपाल का संघर्ष चूंकि यहाँ पे दे तो दिया गया है, लेकिन अगर हम क्लास इलेवंथ वाले में पढ़ेंगे तो ज़्यादा हमें स्पष्ट पढ़ने को मिलेगा। क्लास इलेवंथ में इसकी पूरी पृष्ठभूमि बताई गई है कि भाई नेपाल में संविधान का निर्माण हुआ, और नेपाल में एक बार संविधान का निर्माण नहीं हुआ, नेपाल में जो है लगभग पाँच बार संविधान का निर्माण हुआ। पहली बार नेपाल में संविधान बना वो लगभग नाइनटीन फिफ्टी नाइन में बना, ठीक है। जब क्लास इलेवंथ आप पढ़ेंगे तो मैं वहाँ पे आप डिस्क्राइब करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पे झलक दे दे रहा हूँ, उन्नीस सौ उनसठ में बना। फिर कुछ दिन बाद वहाँ पर विद्रोह शुरू हो गए, वो संविधान फिर से खारिज कर दिया गया। ऐसे करके वहाँ पर संघर्ष चलता रहा। रीज़न क्या था कि भाई लोग वहाँ पर संविधान का निर्माण तो हुआ, लेकिन संविधान के निर्माण में वहाँ पे दिक्कत इन्होंने ये रखी कि वहाँ पर उन्होंने एक वर्ग विशेष को समाहित कर लिया, बाद बाकी जो वर्ग विशेष था उसकी मान्यताओं को वहाँ पर उसमें नहीं रखा था। तो इस वजह से उनमें जो है टकराव, मनमुटाव जो है वो हमेशा बना रहा और लोग संविधान को एक्सेप्ट नहीं कर पाए। इसलिए बार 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 होते होते लगभग पांचवीं बार में जाकर वहाँ का संविधान पूरी तरह से निर्मित हो पाया।
तो हमारे भारत में हमारे जो बैठे हुए संविधान सभा में बैठे हुए लोग थे, उन्होंने इस बात को स्पष्ट रूप से ध्यान में रखा कि हमें देश में इस तरह के कानून बनाने हैं जिसे सब लोग सर्वसहमति से माने। यानी हमें यहाँ पर कोई एक जैसा कानून नहीं रखना है कि जिस पर मतभेद हो। जैसे आपने देखा था, थोड़ा मैं देखिए आपको जैसे यहाँ पे मैं क्लास एट्थ पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे ब्रॉड लेवल पे लेके चलता हूँ। ब्रॉड यानी कि यूपीएससी मेंस भी कवर हो जाए। तो आपने देखा था यहाँ पर जब संविधान के समय में संविधान बनकर तैयार हुआ था कि भाषाई आधार पर हमारी भाषा क्या होगी, राजभाषा क्या होगी, तो उस समय विद्रोह स्टार्ट हो गया था, एक लंबा संघर्ष शुरू हो गया था। तो उस स्थिति से निपटने के लिए हमारे यहाँ एक चीज़ प्रावधान कर दिया गया कि भाई अंग्रेजी को भी बेल्ट रख दिया गया, भाई अंग्रेजी चलती रहेगी, ठीक है, लेकिन बाद में भी अंग्रेजी चलती रही। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी, यानी कि हम, हमने शुरुआत में हमारा लक्ष्य यही था कि भाई संविधान जो बनना है वो सभी लोग माने। अगर मान लीजिए लोग मानेंगे ही नहीं, हमारे देश की जनता इसे एक्सेप्ट ही नहीं करेगी, तो संविधान बनाने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, जैसा कि नेपाल में हुआ। अब नेपाल का संघर्ष मैं यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ, ठीक है, यानी नेपाल का संघर्ष दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे कहा गया है नेपाल में लोकतंत्र के लिए कई जनसंघर्ष हो चुके हैं, यानी कि बहुत लंबी लड़ाई रही है नेपाल में, ठीक है। अब यहाँ पर कहा गया है कि 1990 में हुए संघर्ष के बाद लोकतंत्र की स्थापना हुई, लोकतांत्रिक व्यवस्था सन 2002 तक यानी 12 साल तक कायम रही। ठीक है, यहाँ पर 1990 से जिक्र किया गया है, जबकि ऐसा नहीं है, यहाँ से 1959 से यहाँ पर संघर्ष स्टार्ट हो गया था, लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए संघर्ष स्थापित हो गया था, ठीक है। अब यहाँ पर था गया क्योंकि यहाँ पे राजतंत्र था और राजतंत्र में एक राजा थे, राजा ज्ञानेंद्र सिंह। उन्होंने ये किया कि भाई संविधान में उन्होंने बहुत सारे जो है परिवर्तन कर दिए। परिवर्तन करके क्या किया कि जो शासन की जो बागडोर थी, यानी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो प्रशासनिक कार्य थे, शासन के कार्य थे, वो अपने हाथों में ले लिए। तो ऐसे करके यहाँ पर जो विपक्ष है, ठीक है, जो माओस माओइस्ट संगठन है, माओवादी संगठन है जो है वहाँ पर, वो लोग भड़क गए, ठीक है, और उन लोगों ने एक व्यापक आंदोलन किया। व्यापक आंदोलन के फलस्वरूप ये हुआ यहाँ पर कि भाई राजा ज्ञानेंद्र सिंह को अपनी कुर्सी छोड़नी पड़ी और वहाँ फिर सन 2008 में राजतंत्र का खात्मा हो गया और वहाँ पर फिर लोकतंत्र बन गया। ये नेपाल के पीछे की कुछ कहानी है, ठीक है। तो नेपाल के बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पे लिख लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वैसे आ, मेरा मानना यह है, ये है कि यहाँ पर एक बहुत ही यानी कि स्मॉल वे में लिखवाया गया है। अगर आप इसी क्लास इलेवंथ में पढ़ेंगे तो वहाँ पर बहुत स्पष्ट रूप में लिखवाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लेवल इलेवंथ पर भी पहुँचेंगे, पहले यहाँ पे नोट कर नोट कर लेते हैं, ठीक है। पहले यहाँ पर लिख लेना, नोट करके ही यहाँ पे लिखेंगे, क्योंकि हमारे हमारे संविधान का पार्ट नहीं है। यहाँ पर एक तुलना की गई है भारतीय संविधान की और नेपाल के संविधान की, भाई लोग क्यों संघर्ष हुआ, क्यों यहाँ पर संविधान निर्माण के लिए या फिर इसकी बात चली, ठीक है, तो वो बात बताई गई है, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेना कि नेपाल में लोकतंत्र के लिए, ठीक है, नेपाल में नेपाल में 1990 में हुए संघर्ष के बाद लोकतंत्र की स्थापना हुई और यह लोकतांत्रिक व्यवस्था सन 2002 तक यानी 12 साल तक कायम रही, ठीक है। यहाँ पे लिख लेना इसमें सब पॉइंट, अक्टूबर सन 2002 में राजा ज्ञानेंद्र ने, ठीक है, गांव में माओवादी संगठनों के बढ़ते प्रभाव को बहाना बनाकर सेना की मदद से, ठीक है, विभिन्न कामों को अपने कब्जे में ले लिया, ठीक है, विभिन्न कामों को कब्जे में ले लिया और फरवरी 2005 तक राजा ने शासन की बागडोर संभाल ली, ठीक है।
और फिर आगे बढ़ेंगे यहाँ पे इसमें, ठीक है, यहाँ पे इसमें लिखेंगे, यहाँ पर आगे चलकर यहाँ पे क्या हुआ कि माओवादी लोग थे, उन्होंने एक व्यापक संघर्ष किया, उसके फलस्वरूप, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर फिर लोग राजतंत्र खत्म हो गया। यहाँ पे लिख लेना इसमें, आखिरकार अप्रैल 2006 में राजा को तृतीय संसद बहाल करके राजनीतिक दलों को सरकार बनाने का मौका, यहाँ पे ये वाली लाइन ऐड मत करना, ये ऐड मत करना लाइन, ये लिख लेना यहाँ पे सब पॉइंट कि सन 2008 में राजतंत्र को खत्म करने के बाद नेपाल लोकतंत्र बन गया। यानी वहाँ पर एक लंबा संघर्ष चला। देखिए मैंने ये पॉइंट क्यों छुड़वा दिए, छुड़वाने का रीज़न मेरा ये है क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा डीपली पढ़ने से फ़ायदा नहीं है इसमें, ठीक है। तो इसमें थोड़ी सी झलक आपने देख ली क्यों संघर्ष हुआ, क्या हुआ। मेन चीज़ ये थी भाई, एक चीज़ आप खुद सोच लीजिए, कोई भी राजा हो वो अपनी पदवी क्यों छोड़ना चाहेगा, अपना पद क्यों छोड़ना चाहेगा भाई, जब उसे राजा पद पर रहते हुए अपार शक्तियाँ मिली हैं, अब जब लोकतंत्र आ जाएगा तो भाई लोगों के आगे हाथ जोड़ने पड़ेंगे, लोगों के आगे मिन्नतें करनी पड़ेंगी, तो उससे बेटर राजा बने रहना। तो कहीं ना कहीं आप ये चीज़ें पछ हजम नहीं होती हैं, एकदम पचती नहीं है किसी को, तो इसलिए यहाँ पर भी वो संघर्ष देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर वही बात कही गई है कि यहाँ पर कहा गया समाचार पत्रों के माध्यम से ऊपर दी गई खबर में बताया गया कि नेपाल के लोगों में हाल ही में एक अंतरिम संविधान की मंजूरी दी है, ठीक है। नेपाल में पहले से संविधान तो था, लेकिन जरूरत क्यों पड़ी? जरूरत इसलिए पड़ी कि पहले समय जो नेपाल एक राजतंत्र था और यहाँ राजा का शासन था। 1990 में नेपाल का पिछला संविधान इस सिद्धांत पर आधारित था कि शासन की सर्वोच्च सत्ता राजा के पास होगी। यानी नेपाल में जो शासन का आधार था शुरुआत में, वो आधार ये बनाया गया था कि भाई यहाँ पर जो शासन की सत्ता है वो किसके हाथ में होगी? सर्वोच्च सत्ता राजा के हाथ में होगी, ठीक है। लेकिन सन 2006 के बाद उन्होंने क्या किया, राजा की सत्ता को खत्म करने में उन्हें कामयाबी मिल गई। ऐसे करके वहाँ पर लोकतंत्र स्थापित हुआ। यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर लोकतंत्र तो स्थापित हो गया था, लेकिन लोकतंत्र में रोल सबसे अहम जो था वो राजा का था। जबकि लोग ये चाहते थे भाई राजा का रोल अहम ना हो, जैसे भारत में लोकतंत्र स्थापित हुआ है वैसा ही लोकतंत्र हमारे यहाँ भी स्थापित हो, ठीक है। तो यहाँ पर वही चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है। यानी यहाँ पर कहा गया संविधान को इसलिए नहीं अपनाना चाहते थे, क्यों अपनाना नहीं चाहते थे? क्योंकि उसमें भी आदर्श नहीं थे जो नेपाल के लिए चाहते थे, जिनके लिए भी लड़ते रहे थे। यानी कि हकीकत बात यह थी, माओवादी इन्होंने राजतंत्र वाले संविधान को क्यों नहीं अपनाया? इसलिए नहीं अपनाया कि भाई मेन चीज़ ये थी उसमें बहुत सारे आदर्श नहीं थे, और वो आदर्श ना होने की वजह से, ठीक है, आदर्श ना होने की वजह से वो राजतंत्र के अकॉर्डिंग चल रहा था, यानी कि नाम तो लोकतंत्र का था लेकिन राजतंत्र उसमें समाहित था, तो इस वजह से लोगों ने अब उसे अपनाया नहीं, ठीक है। अब देखिए अभी हाल में ही नेपाल के लोगों को ने 2015 में देश के लिए एक नया संविधान अपनाया, यानी सन 2015 में इनका पूरी तरह संविधान बन पाया है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है। तो नोट टू करके ये लाइन आप लिख लेना, नोट टू करके, कि नेपाल के लोगों ने सन 2005 में अपने देश के लिए नया संविधान अपनाया, यानी कि 2008 में यहाँ पे राजतंत्र खत्म हुआ और एक लंबे समय के बाद यहाँ पर एक लोकतांत्रिक देश ये बन पाया है, इनका पूरा संविधान लिख पाया है, ये वहाँ पे बताया गया है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर नेपाल में हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, बस यहाँ पे एक कंपैरिजन किया गया है कि भाई लोग संविधान अपनाना क्यों चाह नहीं चाहते थे। अपनाना इसलिए नहीं चाहते थे भाई, संविधान की जो बातें हैं, संविधान के जो आदर्श हैं, ऐसे तो हों कि भाई सभी लोगों की भावनाओं की कदर करते हों। अब मान लीजिए कोई एक व्यक्ति विशेष के ऊपर संविधान लिख दिया जाए तो क्या और बात बात बाकी लोग मानेंगे? यानी हमारे यहाँ जब संविधान का निर्माण हो रहा था और हम केवल उत्तर भारतीय उत्तर भारतीय लोगों की जरूरतों को देखते, उत्तर भारतीय लोगों को केवल सीमांकित करते, दक्षिण भारत के लोगों की जरूरतों को, जो पूर्वोत्तर के लोगों की जरूरतें हैं उनको उसमें नहीं शामिल करते, तो क्या होता, वो लोग भी आज विद्रोह कर रहे होते। तो हमने यहाँ पर पूरे देश में एकीकरण की भावना के तहत हमने सभी देशों की यानी कि सर्वमान्य भावनाएं रखी, ठीक है, ताकि सभी लोग जो है संविधान को एक्सेप्ट कर सकें, ठीक है। अब यहाँ पर संविधान का दूसरा उद्देश्य बताया गया है थर्ड पॉइंट में। देखिए संविधान का दूसरा मुख्य उद्देश्य ये है कि देश की राजनीतिक व्यवस्था को तय करना, कि हमारे देश में राजनीतिक व्यवस्था कैसी होगी। जैसे आपने देखा कि लोकतांत्रिक देश में यहाँ पर क्या था, यानी कि नेपाल की स्थिति बताई गई है। नेपाल में यहाँ कहा गया कि शासन की बागडोर जो राजा और उसके मंत्रिपरिषद में रहेगी, ठीक है। और लोकतांत्रिक यानी जिन देशों ने लोकतांत्रिक शासन पद्धति या राज व्यवस्था चुनी है वहाँ निर्णय के नियम तय करने में संविधान बहुत अहम भूमिका रखता है, यह हकीकत बात है। यानी कि यहाँ पर क्या थी, नेपाल के परिप्रेक्ष्य में बताया गया कि भाई नेपाल में राजतंत्र था हावी, जबकि हमारे यहाँ यहाँ पर जो शासन व्यवस्था है वो किसमें निहित होगी, संविधान के नियमों पर निहित होगी, या संविधान जो तय करेगा कि भाई हमारे यहाँ कौन चुनकर आएगा, किसके हाथ में बागडोर होगी, ये संविधान तय करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर वही बातें यहाँ पर लिखी गई हैं कि संविधान का दूसरा उद्देश्य होता है राजनीतिक व्यवस्था को तय करना, ठीक है। यानी कि यहाँ पर कहा गया है कि लोकतंत्र में हम अपने नेता खुद चुनते हैं ताकि हमारी और वे इस सत्ता की जिम्मेदारी के साथ इस्तेमाल कर सकें, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पर एक चीज़ें देखने को मिलती हैं कि संविधान में आप पाते होंगे कि नेता जो होते हैं अपने पद का दुरुपयोग करते हैं, और लेकिन इसके उपाय भी यहाँ पर कहा गया संविधान में आपको देखने को मिलते हैं, यानी सारे उपाय भी आपको संविधान में देखने को मिलते हैं। देखिए यहाँ पर एक कहानी बताई गई है, कहानी के माध्यम से ये दिखाने की कोशिश की गई है कि किस तरह से हमारे देश में जो संविधान है, संविधान लोगों को प्रोटेक्ट करता है। जैसे यहाँ पर एक दबंग बच्चे का एग्जाम्पल दिया गया, ठीक है। यहाँ पर एक सुरेश नाम का बच्चा है, ये अपनी कक्षा का मॉनिटर है और दबंग किस्म का है, लेकिन इसके जो क्लास हैं, पूरी क्लास के बच्चे हैं उसे पसंद नहीं करते हैं। एक बार इसकी मैडम जो होती हैं वो क्लास छोड़ के चली जाती हैं और इसके हैंडओवर क्लास छोड़ जाती हैं, कहती हैं कि आपको ये क्लास हैंडल करनी है, देखना है क्लास में कोई बच्चे ऊधम ना मचाएं, शोरगुल ना करें। तो ये बड़ा चतुर टाइप का होता है, ये इस बात का फ़ायदा उठाता है और इससे जो खुन्नस मानने वाले बच्चे हैं उनके प्रति इसे भी खुन्नस वाली भावना रखता है, कहता है भाई अब तो शिकायत करूँगा, तो अनिल आज मैं राव मैडम से तुम्हारी शिकायत करने वाला हूँ, ठीक है। अब वो कहता है, अनिल कहता है भाई मैंने क्या किया है। अब देखिए मैडम जैसी ही आती है वो चुगलखोरी वाली आदत कि अनिल शोर मचा रहा था, सबको परेशान कर रहा था, मेरी बात नहीं सुनी, तो इन्होंने मैडम ने भाई बिना पूछे जाने पहचाने बस अनिल को प्रताड़ना शुरू कर दिया, अनिल को डांट लगाना शुरू कर दिया।
अब ऐसी ही बातें हमारे संविधान में कही गई हैं कि भाई हमारे यहाँ अगर मान लीजिए ऐसी कोई बातें होती हैं कि भाई किसी को बेवजह परेशान किया जाता है तो संविधान में उस चीज़ के प्राव जो है उपबंध भी रखे गए हैं। यानी बेवजह प्रावधान अगर परेशान कोई करता है, जैसे झूठे केस में फंसाता है, तो आपके सामने आप पता है कि भाई न्यायालय का विकल्प है, ठीक है, यानी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट आप जा सकते हैं, न्यायालय का विकल्प है, अपनी बात वहाँ पे रख सकते हैं प्रबल रूप से। लेकिन यहाँ पर आपने देखा कि भाई राव मैडम को पूछना ये चाहिए था लोकतांत्रिक देश में, वहाँ पे क्लास में और बच्चे भी बैठे थे, उनसे पूछ लेती, लेकिन मैडम नहीं पूछा, मैडम ने केवल इस दबंग बच्चे की बात मान ली। तो हमारे संविधान में ये सब उपबंध किए गए हैं कि भाई ऐसे कोई निवल किस्म के लोग हैं जिनके साथ ऐसे दुर्व्यवहार होते हैं तो वो भी, उन्हें भी अपनी बात रखने का पूरा पूरा मौका मिले, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पे बताई गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही बात कही गई, लोकतांत्रिक समाज में प्राय संविधान ही ऐसे नियम तय करता है जिनके द्वारा राजनेताओं के हाथों से सत्ता के इस दुरुपयोग को रोका जा सकता है। जैसा कि आपने ऊपर देखा, जैसे यहाँ पर आपने देखा कि भाई यहाँ पर कोई नियम कानून नहीं है तो भाई राव मैडम जहाँ डांटने लगी, और जैसे संविधान में नियम कानून होते हैं तो वो क्या करते हैं, वो सब चीज़ें तय करते हैं कि किस तरह का स्वरूप रहेगा, कैसे हमारे यहाँ सारी चीज़ें हैंडल होंगी, ठीक है। तो वही बातें यहाँ पर कही गई हैं यहाँ पर। ठीक है, सेकेंड पॉइंट तो लिख लिया होगा। आ, तो इसी में सेकंड सब पॉइंट में आप लिख लेना ये वाला कि लोकतांत्रिक समाजों में प्राय संविधान ही ऐसे नियम तय करता है जिनके द्वारा राजनेताओं के हाथों में सत्ता के दुरुपयोग को रोका जा सकता है, ठीक है। इसी में लिख लेना कि भारतीय भारतीय संविधान में यहाँ पे सॉरी यहाँ पर ये ये, ये अभी छोड़ दीजिए, मौलिक अधिकार वगैरह आगे बढ़ देख लेंगे। यहाँ पे लिख लेना इसी में सब पॉइंट कि हमारा संविधान ये कहता है कि धर्म, नस्ल, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर किसी देश के किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता, ठीक है। और इस प्रकार हमारा समानता का अधिकार क्या है, भारतीय संविधान में दिया गया एक मौलिक अधिकार है। यानी हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी समाहित की हैं जिसके जरिए हमारे यहाँ लोगों के अधिकारों का हनन ना हो, ये बात यहाँ पर कही गई है, ठीक है। जैसे आपने ओम प्रकाश वाल्मीकि का जिक्र किया गया क्लास सेवन की पुस्तक में, जिनके जिन्होंने झूठन नामक किताब लिखी, यानी दलित होने की वजह से उनके साथ किस तरह से भेदभाव हुआ, तो उन सब चीज़ों के देखते हुए कि हमारे यहाँ किसी के साथ भेदभाव ना हो और भेदभाव की भावना है उसके प्रति हमें कैसे कड़ाई से निपटना है, उसके लिए हमने अपने संविधान में उपबंध रखे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए एक दूसरी कहानी यहाँ पर दी हुई है, वही ताकतवर समूह वाली। अब लोकतंत्र में संविधान का काम ये भी है, यानी कि यहाँ पर अगला पॉइंट कौन सा आएगा, मैं पॉइंट भूल गया हूँ। यहाँ पर आपका तीसरा, ये तीसरे का सेकंड सब पॉइंट तक हो गया, चौथा पॉइंट आपका ये आएगा। देखिए लोकतंत्र में संविधान की एक दूसरी भूमिका ये होती है कि भाई कोई भी ताकतवर समूह किसी दूसरे या कम ताकत समूह के या लोगों को खिलाफ अपनी ताकत के खिलाफ इस्तेमाल ना करे। यानी यहाँ पर भूमिका ये भी होती है कि भाई कोई ताकतवर समूह हो या लोगों के खिलाफ अपनी ताकत का इस्तेमाल ना करे। यानी कहने का मतलब ये है कोई एक व्यक्ति दबंग प्रकृति का है, दूसरा व्यक्ति दबंग प्रकृति का नहीं है, उसे निर्बल को सताए डराए ऐसा भी नहीं हो, ठीक है। तो संविधान इस बात की भी रक्षा करता है, इस बात से भी उन लोगों की रक्षा करता है। तो चौथा पॉइंट आपका ये है संविधान के बारे में। अब देखिए यहाँ पे संविधान के बारे में फिर से बताया गया है कि खेलों की घंटी शुरू होने वाली है। अब यहाँ पे कुछ बच्चे कह रहे हैं कि भाई चलो चलो आज बास्केटबॉल खेलेंगे, ये कह रहे हैं नहीं हम तो केवल क्रिकेट खेलेंगे, ठीक है। लड़कियाँ कह रही हैं बास्केटबॉल खेलेंगे, कह रही हैं नहीं हम केवल क्रिकेट खेलेंगे।
ठीक है, अब यहाँ पर फिर से विवाद हो जाता है। अब विवाद होने पे क्या होता है, शिक्षक इस विवाद को हल करने के लिए दोनों बच्चों को हाथ उठाकर अपनी राय बताने के लिए कहते हैं। ठीक है, अब क्या है, क्लास में क्या है भाई, लड़के ज़्यादा हैं इसलिए लड़कों की बात सुनी जाती है, लड़के हाथ उठा देते हैं तो लड़कों की बात सुनी जाती है और ऐसे करके लड़कियों की बात नहीं सुनते हैं लोग। ठीक है, तो वही बात यहाँ पे कहती हैं कि हमें सदा ही वही करना पड़ता है लड़के चाहते हैं, क्योंकि उनकी संख्या कक्षा में ज़्यादा है, तो मैडम को फैसला लेने का कोई और तरीका सोचना चाहिए। यहाँ पे वही बातें कही गई हैं। साफ साफ ये कहानी दर्शाती क्या है, ये कहानी ये दर्शाती है कि हमारे देश में भी ऐसे कुछ यानी ऐसे कुछ संगठन हैं, ऐसे कुछ समुदाय हैं जिनके पास बहुमत नहीं है, अल्प बहुमत है, तो उन सबको सुरक्षा प्रदान करने का जो अधिकार है वो हमारा संविधान तय करता है। नहीं ऐसा ना हो कि हमारे यहाँ जो बहुसंख्य जन जनसंख्या है, जो हमारी जो कह सकते हैं हमारी जो अल्पसंख्यक वर्ग है, अल्पसंख्यक वर्ग को कहीं नुकसान ना पहुंचाए। तो इसलिए भी संविधान ने समानता के उपबंधों के तहत उनकी भी सुरक्षा के उपबंध इसमें निहित कर दिए हैं। ठीक है, जैसे आपने यहाँ पर देखा, यानी यहाँ पर उन्होंने क्या करते थे कि जनरली वोटिंग करवा लेते थे, कहीं कौन सा मैच होगा तो लड़कों की संख्या ज़्यादा होती, लड़के हाथ उठा देते थे तो लड़के जीत जाते थे और लड़कियाँ रह जाती थी हर बार। तो संविधान ने इन सब चीज़ों को भी निपटाया है। ठीक है, तो वही बात यहाँ पे कहा गया है, यानी कि ये जो हालात हैं, आप क्रिकेट के मैदान वाले जो अस्वस्थ हालात देख रहे हैं कि भाई कि एक बहुमत वाला गुट जो है लगातार ऐसी फैसले लागू करता रहता है जिसमें अल्पसंख्यकों की सहमति नहीं होती है। ठीक है, तो ऐसे सारे फैसले जो होते हैं कहीं ना कहीं आ, समाज में, यानी बहुमत की निरंकुशता का खतरा हर समाज में बना रहता है। निरंकुश का मतलब ये है कि इन पर कोई अंकुश लगाने वाला नहीं है, इनको कोई रोकने वाला नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ क्या है, संविधान इन पर अंकुश लगाने वाला है, संविधान इन्हें रोकता है। संविधान में ऐसे नियम कानून कायदे बताए गए हैं ताकि जो बहुसंख्य वर्ग है, ठीक है, वो अल्पसंख्यक वर्गों को डरा धमका ना सके, ठीक है, उनके अधिकारों का हनन ना कर सके। तो ऐसे भी उपबंध हमारे यहाँ पर रखे गए हैं, ये कहानी के माध्यम से आप समझ गए होंगे। ठीक है, यहाँ पर अगला पॉइंट आप लिख लेना, इसमें पांचवा पॉइंट आएगा कि भाई अगला हमारे यहाँ क्या संविधान में रखा गया कि अल्पसंख्यकों पर बहुसंख्यकों की इस निरंकुशता या दबदबे पर प्रतिबंध लगाना भी संविधान का महत्वपूर्ण कार्य है। ठीक है, अब देखिए अल्पसंख्यक में ऐसा नहीं है कि केवल आपके धार्मिक अल्पसंख्यक हों, जाति अल्पसंख्यक भी आ सकते हैं। ठीक है, समाज पे हाशिए में रहे, जो हाशिए पर लोग रहे हैं, जो समाज के मुख्य धारा में शामिल नहीं थे, जैसे आप दलित वर्ग के बोल, लोग बोल सकते हैं, वो भी हो सकते हैं। ठीक है, तो इसमें वही बताया गया है कि यह दबदबा एक समुदाय द्वारा दूसरे समुदाय के ऊपर भी हो सकता है, जिसे हम अंतर सामुदायिक इंटर कम्युनिटी वर्चस्व कहते हैं, या फिर एक ही समुदाय के भीतर कुछ लोगों के को दबा सकते हैं, जिसे हम अंत्य सामुदायिक इंट्रा कम्युनिटी वर्चस्व कह सकते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि अंतर समुदाय का मतलब क्या हुआ कि भाई एक धर्म का दूसरे धर्म पर दबदबा, यानी एक धर्म जो है वो दूसरे धर्म को दबाने की कोशिश कर रहा है, और इंटर, ठीक है, यानी कि एक धर्म के भीतर, मान लीजिए कोई एक धर्म विशेष है, मान लीजिए हम कोई एक धर्म एक्स ले लेते हैं, देखिए मैं किसी धर्म का नाम नहीं लूंगा, और इस एक्स धर्म के लोग जो है अपने ही धर्म के लोगों को सता रहे हैं, तो संविधान उन लोगों को भी यहाँ पे दंडित करता है, उन लोगों के खिलाफ भी यहाँ पर प्रावधान इसमें वर्णित किए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पांचवें का सब पॉइंट आप नोट कर लेना, तो संविधान का ये भी कार्य है। ठीक है, अब यहाँ पर अगली बात यहाँ पे बताई गई है अब देखिए एक कहानी यहाँ पे संविधान के बारे में आ, कही गई है, यहाँ पर देखिए ऊपर बताया गया है संविधान क्यों होना चाहिए। इसका तीसरा महत्वपूर्ण कारण ये है हम खुद को अपने आप से बचा सकें। खुद को अपने आप से बचाने से अभिप्राय यहाँ पर ये है, साफ साफ पढ़ता हूँ मैं कि कभी कभी क्या होता है कि भाई सत्तारूढ़ दम्भी लोग आ जाते हैं, जैसे सत्ता में कुछ लोग दम्भी टाइप के लोग आके बैठ जाते हैं। जैसे आपको सामने एक एग्जाम्पल है सबसे अच्छा 1975 का एग्जाम्पल, यानी कि जब इमरजेंसी लगी थी तो इमरजेंसी क्या थी, एक पार्टी विशेष का दम्भ था वहाँ पर कि भाई हमें ऐसे करना है, जिसका शासन ऐसे चलाना है। तो उसी बिहार पर आपने देखा होगा कि भाई तब नए नए संजय गांधी, नए नए युवा नेता थे, उन्होंने लाखों लोगों की नसबंदी करवा दी और बहुत सारे काम हुए उस यानी कि यहाँ पर इमरजेंसी के दौरान। तो यहाँ पर संविधान में कुछ ऐसे प्रावधान भी बढ़ देते हैं कि भाई कोई व्यक्ति यहाँ पर ऐसा ना हो कि संविधान को एकदम कुचल दे और अपने आप को एकदम स्ट्रांग उसमें आ जाए, स्ट्रांग पावर में आके खड़ा हो जाए। तो संविधान में इस चीज़ को भी और इस चीज़ को भी यहाँ प्रोटेक्ट करने के लिए प्रावधान रखे गए हैं, ठीक है। अब जैसे एक लड़की के बारे में कहानी बताई गई है कि शबनम दुविधा में है, यानी कि इसकी परीक्षा भी है और उसी दिन इसका टीवी पर पसंदीदा कार्यक्रम भी आ रहा है। अब ये अगर कार्यक्रम देखती है तो ये शाम को अध्याय नहीं पढ़ पाएगी रात के टाइम पे, ठीक है। तो इसकी माँ कहती है शबनम तुम परेशान क्यों लग रही हो, क्या बात है? तो ये कहती है मुझे यह टीवी कार्यक्रम देखना है लेकिन कल मेरी परीक्षा है, अगर आप लोग टीवी देखेंगे तो मेरा भी टीवी देखने का मन करेगा, ठीक है। और मुझे एक बात सूझ रही है, अगर आज कोई रात कोई टीवी ना देखे तो तब शायद मेरा भी मन नहीं ललचाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके क्या होता है, ये लोग टीवी नहीं चलाते हैं और ये बच्ची जो है उस दिन अध्ययन कर पाती है। अध्ययन करके क्या क्या है, अगले दिन में जो इसने दो चैप्टर पढ़े उसी चैप्टर में से सवाल भी आ जाते हैं। तो कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, इस संविधान में भी यानी कि देश में भी ऐसी सारी बहुत सारी गतिविधियाँ चलती हैं। देखिए देश में आपको पता है कि शासन में अपार शक्ति अपार शक्ति है, चाहे वो सैन्य शक्ति ले लें या फिर किसी और स्तर स्तर पर शक्ति ले लें। अब मान लीजिए कोई ऐसी पार्टी विशेष हमारी सत्ता में आके बैठ जाती है, वो कहे कि नहीं ऐसा करते हैं हम इंडियन आर्मी को अपने फेवर में ले लेते हैं और देश में अपने मनमाने ढंग से अपना शासन चलाएंगे, इन इंडियन आर्मी को, इंडियन पुलिस को, इन सबको अपने फेवर में ले लेते हैं। तो संविधान ऐसे प्रावधान यहाँ पे सुनिश्चित करता है कि भाई इस तरह के प्रावधान बिल्कुल भी ना हो, ठीक है। यानी कि जो पार्टी विशेष के लोग हैं जो अपने फेवर में लेने की कोशिश कर रहे हैं वो बिल्कुल भी प्रावधान ना हो, ठीक है। अपने आप के लोकतंत्र को चलने की बिल्कुल भी कोशिश ना करें। तो यहाँ पर वही बात कहा गया है। अगला पॉइंट, यहाँ पर अगला पॉइंट पांचवा पॉइंट है, छठा पॉइंट है सॉरी, कि संविधान हमें ऐसे फैसले लेने से रोकता है जिनसे उन बड़े सिद्धांतों को ठेस पहुंचती है जिसमें देश की आस्था रखता है, ठीक है। जैसे आपके सामने एक एग्जाम्पल दिया गया, एग्जाम्पल ये दिया गया है कि आप जानते हैं कि देश की राजनीति आज बहुत भ्रष्ट हो चुकी है, तो कभी कभी आपके मन में आता है कि भाई क्यों ना देश में फौजी शासन लगा दिया जाए। यानी फौजी शासन का मतलब ये है सैन्य शासन, आर्मी का शासन, ठीक है, कि भाई जो गद्द यानी कि जो देश में भ्रष्ट नेता हैं उनके साथ एकदम उन्हें देखते गोली मार दी जाए, या फिर रेपिस्ट टाइप हैं या फिर जो क्रिमिनल हैं उन्हें एकदम देखते गोली मार दी जाए। कभी कभी सबके मन में विचार आता है, लेकिन क्या ऐसा करना हमारे देश के संविधान के फेवर में है? बिल्कुल फेवर में नहीं है। ऐसा भी तो हो सकता है कि भाई बहुत सारे लोग निर्दोष हों जिन्हें तमाम झूठे केसों में फंसाया गया हो और आप यहाँ पर सैन्य शासन लगवा दें, सैन्य शासन लगवा कर उनके ऊपर अत्याचार करवाएं, तो हमारे देश में, हमारे देश के संविधान की स्थिति में और अंग्रेजों के शासन में क्या अंतर रह जाएगा। अंग्रेजों ने भी तो यही किया था कि सैन्य शासन लगाकर लोगों की भावनाओं को कुचला, उन्हें जब उन्होंने आवाज़ उठाई तो उन्हें मारा मारा पीटा, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर वही बात कही है कि लोकतंत्र को मानने वाले अधिकांश लोग गंभीरता से महसूस करने लगे कि जो दलगत राजनीति है वो पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा विकृत हो चुकी है, यानी खराब हो चुकी है। इसलिए अब चीज़ों को दुरुस्त करने के लिए किसी तानाशाह को ही शासन सौंप देना चाहिए या फौजी शासन लगा देना चाहिए। तो हमारे यहाँ संविधान इस चीज़ को भी यहाँ पर बिल्कुल रोक के रखता है। यानी कि मान लीजिए कोई यहाँ पर हम अपने शासन की बागडोर किसी हिटलर जैसे व्यक्ति के हाथ में ना पहुंचा दें कि भाई देश का वो स्वरूप स्वरूप ही बदल के रख दे, तो संविधान में इस बात के भी प्रावधान रखे गए हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका तीनों के यहाँ अलग अलग रोल डिफाइन किए गए हैं, ठीक है, ताकि जो तानाशाही है, तानाशाही हमारे समाज में व्याप्त ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपने छठा पॉइंट समझ लिया होगा और लिख भी लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर वही बात कही है, इस भावना में बहकर लोग बहुधा इस बात को महसूस नहीं कर पाएंगे कि लंबे दौर में तानाशाही शासन उनके सारे हितों को तहस नहस कर देगा। हकीकत बात है, यानी आज केवल वो केवल अभी आप ये सोच रहे हैं कि मान लीजिए अभी तो भ्रष्ट नेताओं के खिलाफ एक्शन लेगा, लेकिन भ्रष्ट नेताओं के खिलाफ एक्शन नहीं लेगा। हो सकता है जो सैन्य शासन है या फिर जो दम्भी नेता है या तानाशाह नेता वो भी भ्रष्ट हो जाए, और वो भ्रष्ट हो गया तो वो आपका जीना हराम कर देगा, ठीक है। तो ये सब जो शक्तियाँ हैं इन सबसे रक्षा करने का हमारा जो कार्य है वो संविधान का है, ठीक है। तो यहाँ पर वही बात कही गई है छठे का सब पॉइंट, यह ऐसे प्रावधानों को आसानी से पलटने नहीं देता जिनके जरिए नागरिकों को अधिकार का आश्वासन मिलता है और उनकी स्वतंत्रता की रक्षा होती है, ठीक है। ये छठे का सब पॉइंट आप नोट कर लेना। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर बताया गया है भारतीय संविधान का मुख्य लक्षण कौन सा है, भारतीय संविधान मुख्य रूप से है किस प्रकार का। तो अगली हेडिंग आप यही डालेंगे, भारतीय संविधान का मुख्य लक्षण। अभी तो आपने संविधान के बारे में मूलभूत बातें जान ली, ठीक है, कुछ कुछ मैंने मैंने उद्देश्य आपने देख लिए। देखिए यहाँ पर अगर मुख्य लक्षण की बात करें तो आप सभी को पता है कि हमारा जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन चला, ठीक है, और ये स्वतंत्रता संघर्ष जो था काफ़ी लंबा चला, लेकिन स्वतंत्रता संघर्ष चलने के दौरान राष्ट्रवादियों के दिमाग में एक बात तो थी कि हमें अपने देश में इस तरह की शासन व्यवस्था को अपनाना है जिसमें सभी का, ठीक है, सभी का योगदान हो, यानी सभी लोग यहाँ पर अपना हिस्सा ले सकें, सभी लोग अपना जो है यहाँ पर प्रतिभाग यानी जो है यहाँ पर सहभाग कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर इस बात को ध्यान में रखते हुए इन्होंने क्या किया कि एक लोकतांत्रिक देश की अवधारणा को यहाँ पर आगे बढ़ाया कि भारत को एक लोकतांत्रिक देश होना चाहिए, उसमें प्रत्येक नागरिक को समान माना जाएगा और सभी सरकार में उस हिस्सेदारी का उसे अधिकार होगा। यानी कि जो मैंने बात बताई वही बात को उन्होंने अपना टारगेट बनाया। तो इस विचार को आगे बढ़ाते हुए इन लोगों ने यहाँ पर वही बात कहा गया है, तीन सौ जो आपकी संविधान सभा गठन हुआ था नाइनटीन फोर्टी सिक्स में, इनमें तीन सौ लोग के करीब थे। इन्होंने संविधान सभा के निर्माण में अपना योगदान दिया, तमाम बैठकें वगैरह हुई, तो उन बातों का जिक्र यहाँ पे किया गया है। अब चूंकि हेडिंग यहाँ पर आपकी ये है कि संविधान का मुख्य लक्षण कौन कौन सा है, तो यहाँ पर हम सीधी हेडिंगों पर आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कुछ बातें और कही गई हैं कि संविधान सभा के सदस्यों के सामने बहुत सारी जिम्मेदारियां भी थीं। जैसे जिम्मेदारियां ये थीं, हमारे भारत में कई समुदाय थे, बहुत सारी संस्कृतियां थीं, एक धर्म नहीं था, अनेक संस्कृतियां थीं, अनेक भाषाएं थीं, तो उन सब के बीच कैसे सामंजस्य बिठाया जाए, कैसे उन लोगों को यहाँ पे एकीकृत किया जाए। दूसरी समस्या उनके सामने ये भी थी कि भाई भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था, काफ़ी सारे रियासत वगैरह थी, वो पाकिस्तान में जाना चाहते थे, काफ़ी लोग भारत के फेवर में थे, तो कुछ लोग इस बात को, ऐसे भी लोग थे जो इस बात को डिसाइड नहीं कर पा रहे थे हमें किसके फेवर में जाना है, पाकिस्तान में जाना है या भारत के फेवर में जाना है। तो ऐसी भी स्थिति यहाँ पे भयानक थी, तो संविधान सभा ने इस बात का भी ध्यान रखा, ठीक है। तो वही बात कहा गया है कि उन्होंने जो दस्तावेज तैयार किया उसमें सामाजिक आर्थिक सुधारों के जरिए गरीबी उन्मूलन और जनप्रतिनिधियों प्रतिनिधियों के चयन में जनता की महत्वपूर्ण भूमिका पर काफ़ी जोर दिया। इस संविधान सभा के लोगों ने जो दस्तावेज यानी संविधान तैयार किया, ड्राफ्ट तैयार किया उसका, उसमें भूमिका क्या थी, सामाजिक आर्थिक सुधारों को लेना है हमें, गरीबी उन्मूलन करना है हमारे यहाँ, और जनप्रतिनिधियों प्रतिनिधियों के चयन है। जनप्रतिनिधि का चयन मतलब है जो नेता लोग हैं, ठीक है, विधायक स्तर पर, सांसद स्तर पर, तो उनमें हमें जनता की भूमिका यहाँ पर महत्वपूर्ण होनी चाहिए, ठीक है। तो इस बात का इन्होंने जोर भी दिया था। अब देखिए यहाँ पर अब हम आगे देखते हैं कि हमारे यहाँ पर लक्षण कौन कौन से हैं वो हम देख लेते हैं। देखिए कुछ पॉइंट्स हैं वो आप लिख लेंगे तो बेटर रहेगा। जैसे भारतीय संविधान के मुख्य लक्षण में पहला पॉइंट तो आप ये वाला लिख लेना है इसमें, ठीक है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। तो इसी में सब पॉइंट कि इसमें लगभग 300 लोगों ने योगदान दिया जो 1946 में गठित की गई संविधान सभा के सदस्य थे, और भावी संविधान के निर्माण में अगले साल तीन साल तक संविधान सभा की बैठकें होती रहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसी में ही इसी में सब सब पॉइंट लिखेंगे। अगला सब पॉइंट, उन्होंने जो दस्तावेज तैयार किया उसमें सामाजिक आर्थिक सुधारों के जरिए गरीबी उन्मूलन और जनप्रतिनिधियों के चयन में जनता की महत्वपूर्ण भूमिका पर काफ़ी जोर दिया गया, ठीक है। इन्होंने दस्तावेज तैयार किया गया, इसमें इन्होंने इस बात पर काफ़ी जोर दिया कि भाई गरीबी उन्मूलन हो और जनता की भूमिका अच्छी खासी हो। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसमें यहाँ पर एक पहले नोट करके भी आप लिखवा देते हैं। वैसे तो आप इन व्यक्तित्व के बारे में आप पढ़ चुके हैं, बाबा साहब अंबेडकर के बारे में आप पहले से पढ़ चुके हैं, क्लास सिक्स में, सेवन्थ में आपने दे भी, देखा भी था कि सामाजिक असमानता हमारे यहाँ किस तरह से व्याप्त थी, उस पर आपने पढ़ा भी था इनके बारे में। तो इनके बारे में कुछ बातें हैं वो इस टॉपिक को लिखने से पहले यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को भारतीय संविधान का जनक कहा जाता है। इन्होंने शुरुआत से जो फेवर किया वो दलित समुदाय को किया, यानी इनका मानना था कि दलित उत्थान और स्त्री उत्थान इनका मेन टारगेट रहा है। यानी खास करके इनके हाँ, यानी इनके जो नज़रिए में, इनके कह सकते हैं इनके जो दृष्टिकोण में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये था कि भाई हमारे भारत में सदियों से प्रताड़ित जातियां हैं उनको न्याय कैसे दिलवाया जा सके, उनको समान स्थान कैसे दिलवाया जा सके, तो उनके लिए इन्होंने एक महत्वपूर्ण प्रयास भी किया, ठीक है। तो यहाँ पर वही बात क्या, संविधान सभा में उनकी हिस्सेदारी से, किनकी हिस्सेदारी से, डॉक्टर बी आर अंबेडकर की हिस्सेदारी से अनुसूचित जातियों को संविधान के प्रारूप में कुछ सुरक्षात्मक व्यवस्था मिली, ठीक है।
अब यहाँ पर वही बात कही गई है कि लेकिन उन्होंने फिर भी यही कहा था कि भले ही कानून बन गए हों, अभी भी अनुसूचित जातियाँ बेफिक्र नहीं है हो सकती, क्योंकि इन कानूनों का संचालन सवर्ण हिंदू अधिकारियों के हाथों में है। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया, कुछ रिजर्वेशन के प्रावधान का भी यहाँ पर रखा, प्रावधान का भी यहाँ पर उन्होंने संविधान में कुछ चीज़ें निहित की कि भाई जिससे कि जो रिजर्व कैटेगरी में जो दलित वर्ग है वो लोग यहाँ पर पहुँच सकें, ठीक है। तो वो चीज़ें आप अभी वर्तमान समाज में आप देख पा रहे होंगे। यानी इन्होंने कहा कि उन्होंने अनुसूचित जातियों से आह्वान किया कि सरकार के अलावा लोक सेवाओं में भी बढ़ चढ़कर शामिल हों, क्योंकि लोक सेवाओं में जब बढ़ चढ़कर शामिल होंगे तो उनके खिलाफ जो अत्याचार करने वाले सवर्ण वर्ग हैं उनमें कहीं ना कहीं कमी आएगी, ठीक है। तो वो ऐसा इनका मत था। अब देखिए ये सब बातें इनके बारे में आप व्यवहार में आप पढ़ चुके हैं, जानते भी हैं, तो ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, केवल आप नोट में इतना ही यहाँ पर लिख लेना, पहला इसमें नोट और नोट का सब पॉइंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे संविधान का जो मुख्य आयाम कौन-कौन से थे वो हम यहाँ पे नोट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली हेडिंग आप इसमें डाल लेना मुख्य लक्षण में संघवाद यानी फेडरलिज्म। इसका मतलब यह ये होता है साफ साफ कि देश में एक से ज़्यादा स्तरों पर सरकारों का होना। ये संघवाद वाले ढांचे में हमारे देश में एक से ज़्यादा सरकारें होंगी। लेकिन इस चैप्टर में मैं आपको एक बात बता दूँ, एनसीईआरटी में इसे अच्छे से डिफाइन नहीं किया है। डिफाइन इसलिए नहीं किया है इन्होंने, इन्होंने इस ये तो दिखा दिया एक से ज़्यादा सरकारें होंगी, लेकिन इन्होंने ये नहीं कहा है कि भाई सरकारों पर एकीकृत संविधान लागू होगा, यानी सरकार संविधान एक ही मानेंगी, लेकिन उन्होंने इस बात को नहीं कहा है। जैसे अगर आप लक्ष्मीकांत वाली पॉलिटी पढ़ेंगे तो वहाँ पर कहा गया है कि संघवाद को तो अपनाया है, लेकिन संघवाद, हमारा संघवाद जो पश्चिमी मॉडल है, पश्चिमी देश है, उनके संघवाद की तुलना में हमारा संघवाद अलग है। यानी हमारे यहाँ केंद्रीय सत्ता जो है किसके हाथ में है, वो हमारे केंद्र में है, ठीक है। इन राज्यों को इससे अलग होने की अनुमति नहीं है। हाँ, इसमें मतलब पूरा डिफाइन इन्होंने करना चाहिए था, लेकिन डिफाइन उन्होंने नहीं किया है। चलिए शायद हो सकता है आगामी कक्षाओं में ये करें, ठीक है। तो आप पहला पॉइंट तो इसमें लिख लेना, इसका मतलब यही है कि देश एक से ज़्यादा स्तरों पर सरकार का होना है यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, यानी इनका मानना यह है संघवाद में कि भाई चंद मुट्ठी में बैठे, यानी मुट्ठी भर लोग जो दिल्ली में बैठे हुए लोग हैं वो पूरे देश का शासन नहीं चलाएंगे, पूरे देश के लिए फैसले नहीं लेंगे। कुछ फैसले लेने का अधिकार जो है निचले स्तरों पर यानी कि विभिन्न राज्य सरकारों के हाथ में भी होगा। तो वो बातें यहाँ पर कही गई हैं, ठीक है। इसलिए प्रांतीय स्तर पर भी सरकार की व्यवस्था की गई है ताकि इन इलाकों के हिसाब से अलग-अलग फैसले लिया जा सकें, ठीक है। तो यहाँ पर अगला पॉइंट लिख लेना इसी में कि भारत के सभी जो राज्य हैं इनको कुछ मुद्दों पर फैसले लेने का स्वायत्त अधिकार है, यानी भारत के कुछ सभी राज्य जो हैं जो, जो कि संघ से जुड़े हुए हैं, ठीक है, जिन्हें अलग होने का हक नहीं है संघ से, तो उन्हें कुछ फैसले लेने का कुछ अधिकार है। और राष्ट्रीय महत्व के जो मुद्दे होते हैं उस उन मुद्दों पर जो है यहाँ पर आपको राज्यों को केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए कानूनों को मानना पड़ता है, ठीक है। इसके अलावा हमारे यहाँ कार्य क्षेत्र की स्पष्टता के लिए हमने क्या किया है, हमने सूचियाँ बना ली हैं, यानी कार्य क्षेत्र की स्पष्टता के लिए संविधान में कुछ सूचियाँ भी दी गई हैं जिनमें बताया गया है कि कौन से स्तर की सरकार किन मुद्दों पर कानून बना सकती है। तो ये पॉइंट आप इसमें पहले यानी कि second sub point, third sub point और फोर्थ सब पॉइंट लिख लेना, ठीक है।
तो यहाँ पर वही बात कही गई है कि संविधान के अंतर्गत राज्य यहाँ पर केवल केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधि नहीं होते, उन्हें भी संविधान से ही अपनी ताकत और अधिकार मिलते हैं। कहने का मतलब ये है कि भाई संघवाद के ढांचे में ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ कि भाई संघवाद में जो राज्य हैं वो केंद्र की गुलामी करें, गुलाम नहीं होते हैं, उन्हें भी निश्चित शक्तियाँ मिली हुई हैं, निश्चित स्तरों पर कानून बनाने का अधिकार है, वो बातें यहाँ पर बताई गई हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर संविधान में सार्वभौम वयस्क मताधिकार वाली बात कही गई है। ठीक है, तो ये सब बातें आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो मैं ये नहीं समझता हूँ कि ये सब चीज़ें आपको पढ़ने की ज़रूरत है। आप इसे चाहें तो पढ़ लेना है पॉज करके वीडियो को। इन्होंने आर्टिकल लिखा था द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, तो उसमें लिखा है, तो ये आर्टिकल जो बताया है कि किस तरह से लोगों का योगदान होना चाहिए लोकतंत्र, वो बताया गया है, कि लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। दूसरी बात यहाँ पर यह है, हमारे संविधान की विशेषता ये है कि हमने संसदीय शासन पद्धति अपनाई है, यानी कि सरकार के सभी स्तरों पर प्रतिनिधियों का चुनाव लोग खुद करते हैं। संसदीय शासन पद्धति का मतलब ये है कि भाई सार्वभौम वयस्क मताधिकार वाली प्रतिनिधि है, यानी पद्धति है, और इस पद्धति में जो प्रतिनिधियों को चुनने का अधिकार किसको है, जनता को है। ठीक है, इसके बारे में आप प्रीवियस कक्षाओं में पढ़ भी चुके हैं। तो यहाँ पर आप लिख लेना कि सरकार के सभी स्तरों पर प्रतिनिधियों का चुनाव लोग खुद करते हैं। ठीक है, यहाँ पर भारत का संविधान जो है, यहाँ साफ साफ कहा गया है भारत का संविधान अपने सभी वयस्क नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है और इनके वोट के आधार पर सरकार जो है, यानी कि लोग चुनकर आते हैं और लोग चुने हुए लोग जो है सत्ता में पहुंचकर सरकार का गठन करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वही बात कही गई है कि इस जो संसदीय प्रणाली से इससे लाभ क्या होता है, इससे न केवल लोकतांत्रिक सोच और तौर तरीकों को प्रोत्साहन मिलता है, बल्कि जाति, वर्ग और औरत के मर्द के फर्क के आधारित ऊंच नीच की बेड़ियों को भी तोड़ा जा सकता है। यानी आपने पढ़ा था क्लास सेवेंथ में चैप्टर देखा था कि जो वोटिंग की लाइन है, वोटिंग की लाइन में चाहे आप अमीर हों या फिर आप गरीब हों, आप सभी के वोट का मूल्य बत नहीं, आप सभी जो वोट डाल रहे हैं उसकी वैल्यू सेम है। यानी एक एक वोट से सरकार बनती है, चाहे वो गरीब का वोट हो चाहे अमीर का वोट हो, वो सभी की वैल्यू सेम है। ठीक है, तो जो लोकतांत्रिक भावना जो हमारी है देश की, जिसमें सार्वभौम वयस्क अधिकार वाली भावना जो यहाँ पर है, तो उस भावना की वजह से हमारे यहाँ जो जाति व्यवस्था है, वर्ग व्यवस्था है, या औरत मर्द का फर्क है, या ऊंच नीच की बेड़ियाँ हैं, उनको तोड़ा जा सकता है। ठीक है, इसके अलावा हमारे देश में संसदीय प्रणाली के तहत एक व्यवस्था और की गई है कि हमारे देश में कोई भी व्यक्ति किसी जाति का हो वो चुनाव लड़ सकता है, चाहे उसकी सामाजिक पृष्ठभूमि कैसी भी हो। ठीक है, और वो ये प्रतिनिधि जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं, ये बात यहाँ पे लिख लेना आप। ठीक है, तो ऐसे करके इसके आप यहाँ पर सेकंड पॉइंट के आपने कौन सा पॉइंट यहाँ पे नोट कर लिए होंगे। ठीक है, तीसरी बात यहाँ पर हमारे संविधान में वर्णित है, ये है शक्तियों का बंटवारा। यानी हमने शक्तियों का बंटवारा किया है संविधान में, ऐसा हमने कोई यहाँ पर यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पर ऐसा हमने कोई यहाँ पे वो नहीं रखा है कि पहलू जिस पर हमारा टकराव हो। इसके लिए हमने क्या, क्या किया, तीनों ही शक्तियों में बंटवारा कर लिया। ठीक है, इस संविधान के अनुसार सरकार के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका में हमारे यहाँ पर निर्वाचित यानी इलेक्टेड कैंडिडेट जाते हैं, और कार्यपालिका जो है ऐसे लोगों का समूह होता है जो कि कानूनों को लागू करते हैं और शासन चलाने का काम करते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि विधायिका ही जो है कार्यपालिका के लोगों का गठन करती है, कार्यपालिका का निर्माण करवाती है, कार्य करने सहायक है, सहायक है, ठीक है। अब देखिए न्यायालय की अगर बात करें तो न्यायालयों की जो व्यवस्था है वो यहाँ पर इसे न्यायपालिका कहा जाता है। तो ऐसे करके हमने यहाँ पर शक्तियों का बंटवारा कर लिया है और ये सभी जो हैं एक दूसरे से अलग हैं, यानी एक दूसरे में अतिक्रमण नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही बात कही गई है कि भाई कि ये शक्तियाँ, यानी सेकंड पॉइंट में है, शक्तियों के इस बंटवारे बंटवारे के आधार पर प्रत्येक अंग एक दूसरे के अंग पर अंकुश लग रखता है और इस तरह तीनों अंगों के बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है। यानी भाई हमारे यहाँ ऐसा नहीं है कि कभी कभी न्यायपालिका सबसे ऊपर पहुँच जाए, कभी कभी हमारे यहाँ विधायिका बहुत ऊपर पहुँच जाए, यानी तीनों की अपनी अपनी वैल्यू बता दी गई है। और मान लीजिए इनमें से कोई एक व्यक्ति जो है, यानी कोई एक पहलू जो है वो अपने आप की शक्तियों का अगर अति से ज़्यादा प्रयोग करता है, अनुप्रयोग करता है, तो ऐसे में बाद बाकी जो दो शक्तियाँ होती हैं उस पर अपने आप अंकुश लगा देती हैं, ठीक है। यानी मान लीजिए कार्यपालिका बहुत ज़्यादा अपना बढ़ा चढ़ाकर जो है अपने कार्य कार्य क्षेत्र से आगे निकल कर काम करना कर रही है, तो ऐसे में यहाँ पर न्यायालय उस पर प्रतिबंध लगा देगा, सुप्रीम कोर्ट उस पर प्रतिबंध लगा देगा। कभी कभी क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट ऐसे बहुत सारे मुद्दों पर अपनी हस्तक्षेप कर रहा है, तो यहाँ पर कार्यपालिका मिलकर प्रतिबंध लगा देगी, उस पर कार्यपालिका विधायिका मिलकर प्रतिबंध लगा देगी। तो इस तरह से हमारे यहाँ ये ये अंकुश वाली प्रणाली है चलती रहती है। तो ऐसे करके हमारे यहाँ एक बैलेंस क्रिएट रहता है, ठीक है। यानी कि संविधान सभा के सदस्यों को ये बात का भी भय था कि कार्यपालिका मान लीजिए इतनी ताकतवर ना हो जाए कि विधायिका के प्रति अपने दायित्वों की उपेक्षा ही करने लगे। यानी कार्यपालिका इतनी ज़्यादा ताकतवर हो गई है भाई, विधायिका को कुछ सुना ही ना, विधायिका का की कहा कुछ कहा माना माने ना, तो इसलिए यहाँ पर इन्होंने ये सिद्धांत रखा कि भाई तीनों में बैलेंस बना रहे, कोई किसी पर हावी ना हो, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर आप जानते होंगे। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर एक बात कही गई राज्य, जो शब्द अलग अलग बार बार राज्य शब्द का इस्तेमाल हो रहा है, तो वो राज्य का मतलब क्या है? राज्य का मतलब सरकारों से नहीं है, यानी आपने एक शब्द सुना राज्य, राज्य का मतलब आपके यहाँ के राज्य नहीं है, यानी कि स्टेट से मर्द अर्थ नहीं है, राज्य का मतलब पूरे देश से है, ठीक है। पूरे देश में जो सरकार है, सरकार से मतलब जो परिवर्तित वाली सरकार नहीं, बल्कि संप्रभु लोगों की जो यहाँ पर सरकार चल रही है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे यहाँ पे लिखा गया है इसका मतलब राज्य सरकारों से नहीं है। जब हम राज्य शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो हम उसे सरकार से भिन्न अर्थ में लेते हैं। ये सरकार की जिम्मेदारी होती है कानून बनाना, लागू करवाना, लेकिन चुनाव के जरिए क्या होता है, सरकार चेंज हो जाती है। लेकिन राज्य क्या है, राज्य एक ऐसी राजनीतिक संस्था होती है जो निश्चित भूभाग में रहने वाले संप्रभु लोगों का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। राज्य में क्या है, संप्रभु लोगों का मतलब ऐसे लोग होते हैं जिन पर कोई बाहरी हस्तक्षेप ना हो। जैसे मान लीजिए संप्रभु किसे कहेंगे, जैसे आप अभी मान लेते हैं आप अपने घर में हो, मैं आपका ही एग्जाम्पल लेता हूँ कॉमन रूप से, और आप अभी अंडर एटीन हो, यानी अठारह साल से कम एज के हो। और आप मान लीजिए कोई काम करना चाहते हैं तो आप किससे वहाँ पर वहाँ पर वो लेंगे, किससे मतलब अपनी सलाह, यानी किससे परमिशन लेंगे, अपने माता पिता से लेंगे, यानी अभी आप सम, संप्रभु नहीं हो पाए हो, यानी अभी आप खुद से फैसले लेने में सक्षम नहीं हो पाए हो, तो ये क्या है, इसे, ये संप्रभुता इसे नहीं बोलेंगे। और मान लीजिए आप अभी चौबीस या पच्चीस साल के हो और आप खुद से फैसले लेते हो और उन्हें एग्जीक्यूट भी खुद से करते हो, तो आप संप्रभु बोले जाओगे, यानी आपको पास कोई ऊपर भारी हस्तक्षेप नहीं है, ठीक है, कोई हमें दबा नहीं रहा है। तो ऐसी भारत के संदर्भ में, ये भारत में जो फैसले लिए जाते हैं तो भारत में बिल्कुल संप्रभु तरीके से लिए जाते हैं, इसमें ना ही अमेरिका का कोई हस्तक्षेप होता है, ना ही चाइना का, ना ही रसिया का, ना ही ब्रिटेन का, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ संप्रभु है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख लेना, यहाँ पे लिख लेना, यहाँ पर आप नोट करके राज्य शब्द यूज हो रहा है, यहाँ पे लिख लेना राज्य शब्द का मतलब राज्य सरकारों से नहीं है, ठीक है। इसी में लिख लेना सब पॉइंट, राज्य एक ऐसी राजनीतिक संस्था होती है जो निश्चित भूभाग पर रहने वाले संप्रभु लोगों का प्रतिनिधित्व करती है। और भारतीय राज्य की बात करें तो भारतीय राज्य की एक लोकतांत्रिक सरकार है, सरकार ब्रैकेट में या कार्यपालिका के राज्य का एक हिस्सा होती है। ये सरकार जो है वो राज्य यानी कि हमारी जो संप्रभु संप्रभुता है, राजनीतिक संस्था है, उसका एक हिस्सा है कार्यपालिका, ना कि कार्यपालिका अपने आप में राज्य है, ठीक है। तो वो बात यहाँ पे बताई गई है। तो आपने राज्य के बारे में नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं इसमें। अब देखिए हमारे यहाँ मौलिक अधिकार दिए गए हैं। मौलिक अधिकारों को संविधान की अंतरात्मा में कहा गया है। मौलिक अधिकारों का मतलब ये है कि किसी व्यक्ति को मिलने वाले मूल अधिकार, ठीक है। तो हमारे यहाँ फंडामेंटल राइट्स जो हैं मूल रूप से छह अधिकार प्रदत्त हैं, मौलिक अधिकार आपके सामने प्रदत्त हैं, उनकी जिक्र भी यहाँ पे कर दिया गया है और लिखवा भी दूंगा मैं आपको, वैसे डिटेल में आप लिख चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे चौथी हेडिंग आप डालें ना, मौलिक अधिकार। इन अधिकारों को खंड को भारतीय संविधान की अंतरात्मा कहा जाता है। अंतरात्मा कहे जाने का मतलब ये था कि आपने देखा था औपनिवेश काल में लोगों की, यानी कि लोगों की जो भावना थी उस भावना का बिल्कुल कद्र नहीं किया गया, लोगों को एकदम डरा कर धमका कर, ठीक है, उनको रखा गया। तो जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो स्वतंत्रता के फलस्वरूप, आज़ादी मिलने के फलस्वरूप राष्ट्रवादियों के दिमाग में यही बात थी कि हमारे लोकतंत्र में जो लोग होंगे उन्हें कुछ मौलिक अधिकार दिए जाएँ, ठीक है, जिनका हनन होने पर वो अपनी आवाज़ उठा सकें। तो यहाँ पर वही बात है कि मौलिक अधिकार देश के सभी नागरिकों को राज्य की सत्ता के मनमाने और निरंकुश इस्तेमाल से बचाते हैं। निरंकुश का मतलब ये है ऐसा शासन जो किसी बिना नियम कानून के, ठीक है, क्रूरतापूर्वक अन्यायपूर्वक चलता हो, उसे हम निरंकुश शासन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेना इसी में सब पॉइंट कि मौलिक अधिकार देश के सभी नागरिकों को राज्य की सत्ता के मनमाने और निरंकुश इस्तेमाल से बचाते हैं। मनमाने का मतलब ये है कि कोई व्यक्ति अपना अपना अपनी अपनी करना चाह रहा है, कोई व्यक्ति ये है कि भाई अपनी ही हमें चलानी है, किसी और की नहीं सुननी है। जैसे कभी कभी क्या होता है कि भाई पूंजीपति लोग हैं, जैसे हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम लोग कैसे वर्ग में आते हैं, हम लोग आते हैं मध्यम वर्गीय परिवारों में आते हैं। कुछ वर्ग ऐसे हैं यहाँ पर जो पूंजीपति लोग हैं। अब पूंजीपति ये चाहते हैं देश में शासन इस प्रकार का हो कि भाई केवल और केवल उद्योग धंधों का ही बोलबाला हो, और हम लोग क्या चाहते हैं भाई ऐसा ना हो कि भाई उद्योग धंधों का ही बोलबाला हो, ऐसा भी यहाँ पे सामने रखा जाए कि हमारे यहाँ जो गरीब तबका है उसकी भी मदद हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम पूंजीपति वर्ग को हावी नहीं होने दे सकते। यानी मौलिक अधिकार ये कहते हैं, मान लीजिए यहाँ पर कोई एक वर्ग वर्ग विशेष अगर हावी हो जाता है तो बाद बाकी लोग यानी मध्यम वर्ग वाले लोग या निम्न वर्ग वाले लोग ये अपनी अधिकारों के हनन के फलस्वरूप कहाँ पर जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वही बात बताई गई है, तो ये नोट कर लिया होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हमारे देश में यह कहा गया है कि विभिन्न अल्पसंख्यक समुदाय भी हैं, तो यहाँ पर वही बात है कि भाई अल्पसंख्यकों जो समुदाय हैं उन्हें बहुसंख्यक समुदाय जो हैं उनके अधिकारों को हनन ना करें, तो इसलिए हमने यहाँ पर उन्हें भी यहाँ पर कुछ कानूनी अधिकार मूल अधिकारों के तहत प्रदत्त किए हैं। तो यहाँ पर इस बारे में लिखा है, इन्होंने इसमें कहा गया है कि भाई डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि भाई इनका दोहरा उद्देश्य है, पहला हर एक नागरिक को ऐसी स्थिति में हो कि वह उन अधिकारों के लिए दावेदारी कर सके, दूसरा ये अधिकार हर उस सत्ता और संस्था के लिए बाध्यकारी हो जिसे कानून बनाने का अधिकार दिया गया है। यानी डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने जो आपके मूल अधिकार थे इनके बारे में ये कहा गया है कि भाई मान लेते हैं अगर हम मूल अधिकार दे देते हैं और मूल अधिकारों के उपचार की कोई व्यवस्था नहीं है तो भी कोई अर्थ नहीं रह जाता है। यानी हमने अधिकार दे दिए और मान लीजिए उनका हनन हो रहा है और हनन के लिए कोई संस्था नहीं है तो भी उनको देने का कोई मतलब नहीं हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे वही बात क्या है कि भाई नागरिक ऐसी स्थिति में हो कि उन अधिकारों की दावेदारी कर सकें। दावेदारी कहाँ करेंगे? आपके हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। ठीक है, यानी मान लीजिए हनन हो रहा है तो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में कह सकते हैं भाई हमारे इन अधिकारों का हनन हो रहा है, तो ये भी बहुत ज़रूरी है। और दूसरी बात यह है कि हमारे ये मूल अधिकार हैं, इनको दृष्टिगत या इनको ध्यान में कौन रखेगा? जो संस्थाएं हमारे देश के लिए कानून बना रही हैं तो वो उनके लिए भी बाध्यकारी हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अगला पॉइंट यहाँ लिख लेना, सेकंड पॉइंट, डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि इनका दोहरा उद्देश्य है, और ये पहला इसमें सब पॉइंट करके लिख लेना ये वाला, और दूसरा सब पॉइंट यहाँ करके लिख लेना ये वाला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए मौलिक अधिकारों के अलावा संविधान में एक खंड और जोड़ा गया है, नीति निर्देशक तत्व। नीति निर्देशक तत्व क्या है कि ये क्यों जोड़ा गया? ये सामाजिक आर्थिक सुधार के लिए जोड़ा गया है, ताकि जो संबंधित राज्य हैं, राज्य सरकारें जो हैं वो अपने जनता का कल्याण करने के लिए तमाम योजनाएं वगैरह, प्रयोजन वगैरह स्थापित करें, प्रयोजन वगैरह यहाँ पे चलवाएं। इसके लिए हमारे संविधान के खंड में एक नीति निर्देशक तत्व भी जोड़े गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अगला पॉइंट आप लिख लेना कि भाई मौलिक अधिकारों के अलावा हमारे संविधान में एक खंड नीति निर्देशक तत्वों का भी जोड़ा गया है। ठीक है, और यह खंड इसलिए जोड़ा गया है कि ताकि और ज़्यादा सामाजिक सुधार लाए जा सकें, ताकि और ज़्यादा सामाजिक सुधार लाए जा सकें। ठीक है, सामाजिक और आर्थिक सुधार लाए, लाए जा सकें। ठीक है, इसके लिए ये खंड जोड़ा गया है। लेकिन ये खंड बाध्यकारी नहीं है, कानूनी रूप से बाध्यकारी नहीं है, ऐच्छिक रूप से है, लेकिन ज़्यादातर इसके जो तत्व हैं कहीं ना कहीं राज्य उनका पालन कर रहे हैं वर्तमान में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारे कौन कौन से मौलिक अधिकार जो मिले हैं वो लिख देते हैं, कौन कौन से मौलिक अधिकार हैं। तो संविधान में प्रदत्त आपके मौलिक अधिकारों का जिक्र जो किया गया है वो आप नोट डाउन कर लेना अगला पॉइंट करके। ठीक है, चौथा पॉइंट करके। अब देखिए यहाँ पर मैं आर्टिकल नहीं लिखवाऊंगा कौन से आर्टिकल में है ये, ठीक है, क्योंकि आप सभी लिख चुके हैं और पढ़ा भी है आपने।
यहाँ पर पहला अधिकार है समानता का अधिकार। समानता के तहत क्या है कि भाई सभी लोगों को देश में बराबर कानूनी सुरक्षा मिले, ठीक है, किसी के साथ धर्म, जाति, लिंग इसके आधार पर भेद ना हो, यानी कहीं भी खेल के मैदान में, होटल में, सार्वजनिक स्थानों में उसकी पहुंच बराबर हो, रोजगार के अवसरों में भी उसके साथ भेदभाव ना हो। लेकिन रोजगार के अवसर के मामले में यहाँ पे कहा गया है कि इसमें कुछ अपवाद हैं। अपवाद का मतलब ये है कि भाई जो वंचित वर्ग के प्रावधान हैं, जैसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने ऊपर बात कही थी कि भाई अगर हमें, यानी कि हमारे जो दलित वर्ग है, दलित वर्ग का उत्थान होना है तो दलित वर्ग को क्या करना होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट सर्विसेज में आना होगा, ताकि जो सवर्ण हिंदू अधिकारी हैं वो उनके अधिकारों का हनन न कर सकें। तो इसके लिए इन्होंने कुछ प्रावधान या वर्णित करवाए, जैसे जो समाज के जो दलित तबके के वर्ग थे या निचले तबके के वर्ग थे, जिन्हें सदियों से जो लोग हाशिए पर रहे थे, सदियों से जो लोग हाशिए पर रहे थे, जिन्हें अपने अधिकार नहीं मिले थे, तो उन अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए यहाँ पर थोड़ा आरक्षण का प्रावधान, रिजर्वेशन का प्रावधान भी रख दिया गया। तो वही बात यहाँ पर कही गई है। इसके अलावा यहाँ पर छुआछूत प्रथा का भी उन्मूलन कर दिया गया है, ठीक है। देखिए ये सब बातें मैं डिटेल में आप लिखने की जरूरत नहीं है, आप ये सब बातें ऑलरेडी जानते हैं। आप केवल पहला अधिकार लिखना है, समानता का अधिकार मिला हुआ है आपका, समानता में किस कितने प्रकार की समानता आती है वो भी आपको पता है। दूसरा अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार है। स्वतंत्रता का मतलब ये है कि आपको सभा संगठन बनाने, देश के किसी भी भाग में आने जाने या यहाँ पे कोई वृत्तिक कार्य अपनाने की स्वतंत्रता है आपको, ठीक है। तीसरा अधिकार जो है शोषण के विरुद्ध है। शोषण, इसमें दो प्रकार का शोषण यहाँ पे जिक्र किया गया है, एक तो मानव व्यापार या फिर बलात् श्रम यानी बल के आधार पर श्रम, या फिर एक चाइल्ड लेबर, ठीक है, यानी चौदह वर्ष से कम उम्र के जो बच्चों को मजदूरी पर रखना, ये भी अपराध यहाँ पे रखा गया है। शोषण के विरुद्ध अपराध यहाँ पे रखा गया है अधिकार। चौथा रखा गया है धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार। धार्मिक स्वतंत्रता का मतलब यह है कि भाई हर किसी को अपनी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, कोई भी व्यक्ति अपनी किसी भी धर्म की उपासना किसी भी तरीके से कर सकता है, उसमें किसी का हस्तक्षेप नहीं होगा। उनका यानी कि नियोजन, यानी धार्मिक संस्थाएं जो जो हैं उनकी, उनका नियोजन, उनका प्रबंधन वह स्वयं कर सकता है। तो ऐसे करके धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। इसके अलावा पांचवा अधिकार जो दिया गया है सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार दिया गया है। यानी धार्मिक या भाषाई सभा के जो अल्पसंख्यक समुदाय हैं वो अपनी संस्कृति की रक्षा और विकास के लिए अपने अपने शैक्षणिक संस्थान खोल सकते हैं, ठीक है। सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार ऐसे दिया गया है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार यानी बाद बाकी आपके पांचों अधिकारों का अगर हनन होता है तो ऐसी स्थिति में आप सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं, ठीक है। तो ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार रखा गया है। तो ऐसे करके आपके छह मौलिक अधिकार यहाँ पर मिले हुए हैं आपको, ठीक है। देखिए इन सब के बारे में आप आगे कक्षाओं में डिटेल में पढ़ेंगे, तो अभी से यहाँ पे लिखना स्टार्ट कर देंगे तो मेरी समझ में फ़ायदा नहीं होगा। फ़ायदा यही होगा कि आपको अतिरिक्त बर्डन पड़ जाएगा, बार बार वही लाइन रिपीट होंगी, ठीक है, जबकि आप इन सबको जानते हैं। अगली बात, हमारे संविधान का मूल तत्व ये लिखा गया है धर्मनिरपेक्षता। पांचवी हेडिंग है धर्मनिरपेक्ष का मतलब यह है कि भाई सभी धर्मों को मानना, कि हम अपने देश में कोई ऐसा एक धर्म लागू नहीं करेंगे जिसके जिससे लिए जिसके लिए हमारा देश फेमस हो। जैसे आपने देखा होगा पाकिस्तान किसके लिए है, इस्लाम के लिए है, ठीक है, बांग्लादेश इस्लाम के लिए है। हमारा देश कैसा धर्मनिरपेक्ष है, यानी हमारे देश में सभी धर्मों को बराबर बराबर आदर दिया जाएगा, ठीक है। यानी धर्मनिरपेक्ष वह राज्य होता है जिसमें राज्य अधिकृत रूप से किसी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में बढ़ावा नहीं देता, यानी कि जहाँ पर हम किसी एक धर्म विशेष को राजकीय धर्म की भाई ये तो राष्ट्र का धर्म है ऐसे करके बढ़ावा नहीं दे रहे हैं, हम सभी धर्मों का संपोषण कर रहे हैं, सभी धर्मों को आगे ले चलने के लिए यहाँ पर प्रतिबद्ध हैं। तो वही बातें धर्मनिरपेक्षता में आ जाती है, ठीक है।
तो आपने धर्मनिरपेक्षता में पांचवा पॉइंट नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए ऐसे करके आपके जो पांच मूल तत्व थे, मूल जो जहाँ पर आपने पढ़ लिए, ये इसके बारे में भारतीय मुख्य लक्षण, पांचों लक्षण देख लिए आपने, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कुछ बातें और बताई गई हैं जिन्हें मैं नोट करके लिखवा दे रहा हूँ। नोट करके जैसे यहाँ पर इसलिए लिखवा दे रहा हूँ, जैसे कुछ व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं तो उन व्यक्तियों के नाम लिख लेना। जैसे यहाँ पे बताया गया है कि भाई संविधान सभा की जो आखिरी बैठक हुई है वो कब हुई है। यहाँ पे जिक्र किया गया है कि 24 जनवरी 1950 को संविधान के विभिन्न सदस्य अपनी आखिरी बैठक में संविधान के प्रति पर हस्ताक्षर, ठीक है, करते हैं या कर रहे हैं। तो ये आप इस तरह से लाइन लिख लेना नोट वन में कि 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की विभिन्न सदस्यों ने अपनी आखिरी बैठक में संविधान सभा के प्रति पर हस्ताक्षर किए। हस्ताक्षर कर रहे हैं का मतलब कर रहे से मतलब अभिप्राय यहाँ पे दिखाया गया है क्योंकि आपके सामने इमेज है तो इमेज को दिखाया गया है, लेकिन आप आपने लिख लेना किए, किए का मतलब कि कर चुके हैं, ठीक है, ऐसे करके लिख लेना आप। दूसरा नोट टू में आप यहाँ पर, यहाँ पे कुछ व्यक्तियों के नाम लिखाए गए हैं कि भाई संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, सभा के अध्यक्ष तो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, तो नोट टू में लिख लेना संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, ठीक है, ये थे आपके राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब यहाँ पर कुछ चीज़ों के, कुछ लोगों के नाम और बताए गए हैं, जैसे मंत्रियों के नाम बताए गए हैं। अभी नोट थ्री में आप यहाँ पे मंत्रियों के नाम लिख लेना कि कौन कौन से मंत्री जो है हमारे आज़ाद भारत के पहले मंत्री बने हैं, वो भी बताया गया है। तो यहाँ पर कहा गया है कि श्री जयराम दौलतराम ये खाद्य एवं कृषि मंत्री थे, ठीक है। राजकुमारी अमृत कौर ये स्वास्थ्य मंत्री थी, डॉक्टर जॉन मिथाई वित्त मंत्री, वल्लभ भाई पटेल उप प्रधानमंत्री, ठीक है, और उनके पीछे यानी कि और जगजीवन राम जो थे ये श्रम मंत्री, ठीक है, ये लोग बनाए गए हैं, ठीक है। यानी इनके नाम पूछे जाते हैं कि भाई हमारे स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री कौन थे, डॉक्टर जॉन मिथाई थे, स्वास्थ्य मंत्री कौन थी, राजकुमारी अमृत कौर थी, ये नाम पूछे जाते हैं। तो ये नोट थ्री में करके आप लिख लेना, ठीक है। पीछे खड़े हैं, पीछे खड़े का मतलब ये है कि ये चित्र में से दिखाया गया है कि चित्र में कौन कौन पीछे खड़ा है, कौन कौन है यहाँ पर, उनका जिक्र किया गया है। तो हमें चित्र में से हमें नहीं देखना है, ठीक है, हमें लिख लेना है। लिखना इसलिए है कि अक्सर ये नाम पूछे जाते हैं। देखिए ऐसे करके आपका ये चैप्टर समाप्त हो जाता है। चलिए आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।